om shanti. आज 2 जुलाई के अव्यक्त बाप दादा के महावाक्य हैं। रिवाइज मुरली है 26 जनवरी 95। तो आज की मुरली का सार है ब्रह्मा बाप के और दो कदम, फरमान बरदार वफादार। और पिछले संडे की मुरली में बाबा ने दो कदम बताए थे, आज्ञाकारी और सर्वंश त्यागी। तो आज बाबा बात कर रहे हैं फरमान बरदार और वफादार, इन दो कदमों के बारे में। तो आज बाप दादा चारों ओर के स्नेही और सहयोगी बच्चों को और शक्तिशाली समान बच्चों को देख रहे हैं। तो कौन से दो बच्चों को बाबा ने देखा? एक है स्नेही और सहयोगी और दूसरे हैं शक्तिशाली। तो बाबा कहते स्नेही सभी बच्चे हैं, लेकिन शक्तिशाली यथाशक्ति हैं। स्नेही बच्चों को स्नेह का रिटर्न पदम गुणा स्नेह और सहयोग प्राप्त होता है, और शक्तिशाली समान बच्चों को सदा सहज विजयी भव का रिटर्न मिलता है। मिलता सभी को है। स्नेही बच्चे यथाशक्तिशाली होने के कारण सदा सहज विजय का अनुभव नहीं कर पाते, कभी सहज कभी मेहनत। और बाप दादा स्नेही बच्चों को भी मेहनत को सहज करने का सहयोग देते हैं, क्योंकि स्नेही आत्माएं सहयोगी भी रहती ही हैं। तो सहयोग के रिटर्न में बाप दादा सहयोग जरूर देते हैं, लेकिन योग यथार्थ ना होने के कारण सहयोग मिलते भी प्राप्ति का अनुभव नहीं कर पाते। योग द्वारा ही सहयोग का अनुभव होता है बस। और शक्तिशाली समान बच्चे सदा योग युक्त हैं, इसलिए सहयोग का अनुभव करते सहज विजयी बन जाते हैं। लेकिन बाप को दोनों ही बच्चे प्यारे हैं। प्यार और सदा विजयी रहने की शुभ चाहना सभी बच्चों में रहती है, लेकिन शक्ति कम होने के कारण समय पर और सर्व शक्तियां कार्य में नहीं लगा सकते। तो बाबा स्नेही और सहयोगी बच्चों के बारे में बात कर रहे हैं कि उनमें शक्ति की कमी होने के कारण वो सर्व शक्तियां कार्य में नहीं लगा सकते। बाप वर्षे के अधिकार में सर्व शक्तियों का अधिकार तो सभी बच्चों को देते हैं। अधिकार देने में बाप दादा अंतर नहीं रखते, सभी को संपूर्ण अधिकारी बनाते हैं, लेकिन लेने में बच्चे नंबरवार बन जाते हैं। बाप दादा किसी को स्पेशल, किसी को अलग ट्यूशन देते हैं क्या? नहीं देते। पढ़ाई सबकी एक है, पालना सबकी एक है। ऐसा नहीं कि पांडवों को अलग पालना हो, शक्तियों का अलग हो, ऐसे है क्या?
सबको एक जैसी पालना और पढ़ाई है, लेकिन लेने में रिजल्ट में कितना अंतर हो जाता है। कहाँ अष्टरतन और कहाँ सोलह हजार एक सौ आठ रतन, कितना अंतर है। तो ये अंतर क्यों हुआ? पढ़ाई और पालना को, वरदानों को धारण करना और कार्य में लगाना, इसमें अंतर हो जाता है। किसमें अंतर हो जाता है कि पढ़ाई और पालना, वरदानों को धारण तो करते हैं लेकिन कार्य में नहीं लगाते। तो बाबा कहते इसमें अंतर हो जाता है। कई बच्चे धारण भी कर लेते हैं लेकिन समय प्रमाण कार्य में लगाना नहीं आता है। बुद्धि तक बहुत भरपूर होंगे लेकिन कर्म में आने से फर्क पड़ जाता है। तो ब्रह्मा बाप नंबर वन क्यों बना? दो कदम पहले सुनाए ना। तो तीसरा, सदा बाप शिक्षक और सदगुरु के फरमान बरदार बने। हर फरमान को जी हाजिर किया। बाप का फरमान है कि सदा सर्व खजानों के वर्षे में संपन्न बनना और बनाना। तो प्रत्यक्ष देखा, साकार बाबा में प्रत्यक्ष देखा कि सर्व खजाने, ज्ञान, शक्तियाँ, गुण, श्रेष्ठ समय, श्रेष्ठ संकल्पों का खजाना पहले दिन से लेकर लास्ट दिन तक कार्य में लगाया। लास्ट दिन भी समय संकल्प बच्चों प्रति लगाया। ज्ञान का खजाना, याद की शक्ति और सहनशीलता के गुण का स्वरूप, ये सब खजाने लास्ट समय तक शरीर को भी भूल सेवा में प्रैक्टिकल में लगाकर दिखाया। तो इसको कहा जाता है फरमान बरदार, नंबर वन बच्चा। क्योंकि बाप का विशेष यही फरमान है कि याद और सेवा में सदा बाप समान रहो। तो आदि से लेकर अंत घड़ी तक दोनों ही फरमान प्रैक्टिकल में देखा ना। कौन से दोनों फरमान? याद और सेवा में बाप समान रहना। तो ये दोनों ही फरमान साकार बाबा में शुरू से लेकर अंत तक प्रैक्टिकल में थे। तो स्नेह की निशानी है फॉलो करना। तो चेक करो आदि से अब तक सर्व खजानों को स्व के साथ साथ सेवा में लगाया है। तो हमें भी चेक करना है कि हम भी ब्रह्मा बाप समान जो बाबा से खजाने मिले हैं, क्या उनको हमने स्व के साथ साथ सेवा में लगाया है? बाप का फरमान है एक श्वास व संकल्प सेकंड व्यर्थ नहीं गंवाना है। तो सारे दिन में ये फरमान प्रैक्टिकल में लाया या कभी लाया या कभी नहीं लाया?
अगर कभी-कभी फरमान बरदार बने और कभी नहीं बने तो किस लिस्ट में जाएंगे? अगर बाप दादा फरमान बरदार की लिस्ट निकालें तो आप किस लिस्ट में होंगे? अपने को तो जानते हो ना, क्योंकि आप सभी सर्व खजानों के ट्रस्टी मालिक हो। तो एक संकल्प भी बिना बाप के फरमान के यूज़ नहीं कर सकते हो। या सोचते हो कि हम बालक सो मालिक हैं, इसलिए व्यर्थ गंवाएं या क्या भी करें, इसमें बाप का क्या जाता है। देखो बाबा से कैसी कैसी बातें करते हैं। बाप ने दे दिया, अभी हिसाब क्यों लेते हैं? बाबा से पूछते हैं। तो बाबा कहते नहीं, आप रोज बाप के आगे कहते हो सब तेरा है मेरा नहीं है। कहते हो ना कि टाइम पर मेरा और टाइम तेरा, जब हमारा मतलब हो तो मेरा, वैसे तेरा। ऐसी चतुराई तो नहीं करते हो। ब्रह्मा बाप को देखा, अपना आराम का समय भी विचार सागर मंथन कर बच्चों के प्रति लगाया। रात्रि में भी जाग कर बच्चों को योग की शक्ति देते रहे। ये चरित्र तो सुने हैं ना, ब्रह्मा की कहानी सुनी है ना। फॉलो फादर किया या सिर्फ सुन लिया? तो बाबा कहते सुनना अर्थात करना। तो तीसरा कदम सदा जी हाजिर, सदा हजूर हाजिर और नाजिर। कभी ब्रह्मा बाप से शिव बाप अलग नहीं हुए, हाजिर नाजिर रहे ना। बच्चे ने कहा बाबा और बाप ने कहा मीठे बच्चे। तो मन की स्थिति में सदा हाजिर और नाजिर अनुभव किया, सेवा में सदा जी हाजिर किया, चाहे रात हो चाहे दिन हो, सेवा का डायरेक्शन मिला और प्रैक्टिकल किया, और कर्म में सदा हाँ जी किया। हाँ जी का पाठ पढ़ाया ना। तो आप क्या फॉलो करते हो? बाबा बच्चों से पूछ रहे हैं कि आप बच्चे भी फॉलो करते हो? कभी हाँ जी कभी ना जी तो नहीं करते? तो प्यार का सबूत दिखाओ। ऐसे नहीं सोचो कि जितना बाबा से मेरा प्यार है उतना और किसी का नहीं। मेरे दिल में देख लो, क्या दिखाऊं क्या सुनाऊं। तो बच्चे ऐसे गीत गाते हैं, लेकिन बाबा कहते सबूत दिखाओ। तो सबूत है फॉलो फादर। तो चेक करो कि स्थिति में, सेवा में, कर्म अर्थात संबंध संपर्क में, तीनों में सदा फॉलो फादर है। किस किस में? स्थिति में, सेवा में, कर्म अर्थात संबंध संपर्क में, तीनों में सदा फॉलो फादर है। हर फरमान सिर्फ बुद्धि तक रहता है या कर्म में भी आता है?
रिजल्ट में देखा जाता है, अगर बुद्धि और वाणी में सौ बातें रहती हैं तो कर्म में पचास हैं, तो उन्हों को फॉलो फादर कहें। अधूरी रिजल्ट वालों को फॉलो फादर की लिस्ट में रखें। आप क्या समझते हो, वे फरमान बरदार हैं कि आप आधे में राजी हैं? थोड़ा थोड़ा अंतर पसंद है। शुरू शुरू में माला भी बनाते थे, गोल्डन सिल्वर भी लिस्ट निकालते थे, और अभी फिर से लिस्ट निकालें कि सिल्वर में नाम देखकर कॉपर बन जाएंगे। तो आगे बाबा कहते कि समय की सूचना बाप तो दे ही रहे हैं, लेकिन प्रकृति भी दे रही है, प्रकृति भी चैलेंज कर रही है। तो समय के प्रमाण आप लोग औरों को भी सूचना देते रहो। भाषणों में सबको कहते हो कि समय आ गया है, समय आ गया है, तो अपने को भी कहते हो या सिर्फ दूसरों को ही कहते हो? दूसरों को कहना तो सहज होता है ना, तो स्वयं भी ये चैलेंज स्मृति में लाओ। समय के प्रमाण अपने पुरुषार्थ की गति क्या है? तो बाप दादा एक बात पर अंदर ही अंदर मुस्कुराते रहते हैं। किस बात पर मुस्कुराते हैं जानते हो? एक तरफ मेजॉरिटी बच्चे कभी-कभी एक सेकंड ये सोचते हैं कि समय प्रमाण पुरुषार्थ में तीव्रता होनी चाहिए, और दूसरे तरफ जब माया अपना प्रभाव डाल देती है तो दूसरे सेकंड ये सोचते हैं कि ये तो सब चलता ही है, ये तो महारथियों से भी परंपरा चला आता है, तो बाप दादा क्या करेंगे? तो जब बाबा के बच्चे ऐसी ऐसी बातें सोचते हैं तो बाबा क्या करेंगे? तो बाबा कहते गुस्सा तो नहीं करेंगे ना, मुस्कुराएंगे। तो बाबा इसका कारण बता रहे हैं कि ऐसा संकल्प क्यों आता है कि समय प्रति समय पुरुषार्थ को बहुत सहज कर दिया है, इजी कर लिया है। स्वभाव को इजी नहीं करते, स्वभाव में टाइट होते हैं और पुरुषार्थ में इजी हो जाते हैं। फिर सोचते हैं सहज योग है ना, लेकिन बाबा कहते जीवन में पुरुषार्थ में इजी रहना, इसको सहज योग नहीं कहा जाता, क्योंकि इजी रहने से शक्तियां मर्ज हो जाती हैं, इमर्ज नहीं होती। तो आप सभी अपने ब्राह्मण जीवन के आदि का समय याद करो, उस समय पुरुषार्थ कैसा रहा? इजी पुरुषार्थ रहा या अटेंशन वाला पुरुषार्थ रहा?
तो बाबा कहते अटेंशन वाला रहा, उमंग उत्साह वाला रहा, और अभी तो अलबेलेपन के डनलप के तकिए और बिस्तर मिल गए हैं। साधनों ने आराम पसंद ज़्यादा बना दिया है। तो अपने आदि के पुरुषार्थ, आदि की सेवा और आदि के उमंग उत्साह को चेक करो, क्या था? आराम पसंद थे? तो बीच में किसी ने जवाब दिया, नहीं। तो बाबा कहते, अभी थोड़ा थोड़ा है। साधन सेवा के प्रति है, साधन स्वयं को आराम पसंद बनाने के लिए नहीं है। तो अभी डनलप का तकिया और बिस्तरा निकालो, पटरानियाँ बनो, पटराने बनो। फिर बाबा कहते, भले पलंग पर सो, लेकिन स्थिति पटरानी पटराने की हो। तो देखो, आदि सेवा के समय में साधन नहीं थे, लेकिन साधना कितनी श्रेष्ठ रही। जिस आदि की स्थापना ने ये सारी वृद्धि की है, तो साधना के बीज को विस्तार में छिपा नहीं दो। जब विस्तार होता है तो बीज छिप जाता है। तो साधना है बीज और साधन है विस्तार। तो साधना का बीज छिपने नहीं दो, अभी फिर से बीज को प्रत्यक्ष करो। तो आगे बाबा कहते, बाप दादा ने इस सीजन में काम दिया था लेकिन किया नहीं। याद है क्या दिया था कि कॉपियों में ही है। तो काम दिया था कि बेहद के वैराग्य वृत्ति पर स्वयं से भी चर्चा करो और आपस में भी चर्चा करो और प्रैक्टिकल में इस साधना के बीज को प्रत्यक्ष करो। तो बाबा पूछ रहे हैं, किया कि एक दिन सिर्फ डिबेट कर ली, वर्कशॉप तो हो गई लेकिन वर्क में नहीं आई। तो वर्तमान समय के प्रमाण अभी अपनी सेवा व सेवा स्थानों की दिनचर्या बेहद के वैराग्य वृत्ति की बनाओ। लेकिन अभी आराम की दिनचर्या मिक्स हो गई है। ये अलबेलापन शरीर की छोटी छोटी बीमारियों के भी बहाने बनाता है। तो बाबा कहते पहले भी तो बीमारी होती थी ना, लेकिन सेवा का उमंग बीमारी को मर्ज कर देता है। जब कोई आपके दिल पसंद सेवा होती है तो बीमारी याद आती है। अगर आपको इंचार्ज बहन कहे नहीं आपकी तबीयत ठीक नहीं है दूसरे को करने दो, तो करने देंगे? उस समय बुखार व सिर दर्द कहाँ चला जाता है? और जब कोई सेवा पसंद नहीं होगी तो क्या होगा? सिर दर्द भी आ जाएगा तो पेट दर्द भी आ जाएगा।
सुनाया है ना कि अगर बहानेबाजी में बुखार कहेंगी तो टीचर कहेगी कि थर्मामीटर लगाओ, लेकिन पेट दर्द और सिर दर्द का थर्मामीटर तो है ही नहीं। तो इसलिए मूड ठीक नहीं होगा तो कहेंगे कि पेट दर्द है। तो बाबा कहते ये सब अलबेलेपन के बहाने हैं, बेहद की वैराग्य वृत्ति मर्ज हो गई है और बहानेबाजी इमर्ज हो गई है। तो आगे बाबा कहते, बाप दादा देख रहे थे कि सभी बच्चे बहुत स्नेह से मधुबन में पहुँच गए हैं। तो स्नेह तो दिखाया, उसकी मुबारक हो। बाप दादा को भी बच्चों की खुशी देखकर खुशी होती है, लेकिन आगे क्या करना है? सिर्फ मधुबन तक पहुँचना है या स्नेह का सबूत दिखाने के लिए फरिश्ते रूप में वतन में पहुँचना है? क्या करना है? पूछ रहे बाबा, क्या करना है? मधुबन में पहुँचे उसकी मुबारक है, लेकिन फरिश्ता बन वतन में कब पहुँचेंगे? चलते फिरते आप सभी को फरिश्ता ही देखें। ऐसी स्थिति बन जाए कि चलते फिरते हम बाबा के बच्चों में सभी को फरिश्ता ही दिखाई दे। बोल चाल, रहन सहन सब फरिश्तों का बन जाए। और फरिश्ते का अर्थ ही है डबल लाइट। तो सिर्फ दिनचर्या में लाइट नहीं बनना है, लेकिन संबंध संपर्क और स्थिति में भी लाइट। तो बाबा पूछ रहे हैं कि लाइट बनना आता है कि बोझ खींचता है? बाप दादा स्नेह का सबूत देखना चाहते हैं, और जब स्नेह का सबूत देंगे तो आपको तालियां बजाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन माया भी ताली बजाएगी कि वाह विजयी वाह, प्रकृति भी ताली बजाएगी। तो इसलिए अभी कुछ परिवर्तन करो, अभी स्वयं को स्नेह के साथ शक्तिशाली भी बनाओ, स्नेह के परिवर्तन में शक्ति रूप बनो। सहज योगी सहज योगी करके अलबेलापन नहीं लाओ। बाप दादा देखते हैं कि स्व प्रति चाहे सेवा प्रति चाहे औरों के संबंध संपर्क प्रति अलबेलापन ज़्यादा आ गया है। तो ऐसे नहीं सोचो कि सब चलता है, एक दो को कॉपी नहीं करो, बाप को कॉपी करो। दूसरों को देखने की आदत थोड़ी ज़्यादा हो गई है, अपने को देखने में अलबेलापन आ गया है। तो बाप दादा ने सुनाया था ना कि नज़दीक की नज़र कमज़ोर हो गई है और दूर की नज़र तेज हो गई है। तो अभी क्या करेंगे? सीज़न का फल क्या देंगे? कि सिर्फ बाप आया, मिलन मनाया, मुरली सुनी, ये फल है।
हर सीज़न का फल होता है ना, तो इस सीज़न का फल बाप दादा को क्या भोग लगाएंगे? भोग लगाते हो तो फल भी रखते हो ना, वो तो बाजार में मिल जाता है, कोई बड़ी बात नहीं। अब इस सीज़न का फल क्या भेंट करेंगे या भोग लगाएंगे? लगाना है या मुश्किल है? तो देखेंगे कि नंबर वन भोग कहाँ से आता है। वायदा तो बहुत अच्छा करके जाते हो, कभी भी ना नहीं करते हो, हाँ ही करते हो, खुश कर देते हो, लेकिन अभी क्या करेंगे? टीचर्स नंबर वन भोग लगाएंगी ना, सभी सेंटर्स का भोग देखेंगे। प्रवृत्ति वाले भी भोग तो लगाते हो ना कि खुद ही खा जाते हो। तो ये नहीं सोचना कि सिर्फ सेंटर्स वालों का काम है, सभी का काम है। तो बाबा कौन से भोग की बात कर रहे हैं कि स्वयं के परिवर्तन में शक्ति स्वरूप बनना है। तो इसलिए फरमान बरदार का कदम प्रैक्टिकल में लाना है। तो अभी तक बाबा ने मुरली में क्या कहा कि जैसे ब्रह्मा बाप फरमान बरदार थे, ऐसे हम बच्चों को भी फरमान बरदार बनना है। और चौथा कदम है वफादार। कभी भी मन से, बुद्धि से, संकल्प से बाप के बेवफा नहीं बनना। वफादार का अर्थ ही है सदा एक बाप दूसरा ना कोई। संकल्प में भी देह, देह के संबंध, देह के पदार्थ व देहधारी व्यक्ति आकर्षित नहीं करें। जैसे जब पति पत्नी एक दो के वफादार बनते हैं तो स्वप्न में भी अगर पर की याद आई, माना दूसरे की याद आ गई, तो उसे वफादार नहीं कहा जाता। तो ब्रह्मा बाप को देखा, संकल्प भी दूसरे के तरफ नहीं, एक बाप सब कुछ है, इसको कहा जाता है वफादार। अगर पदार्थ की भी आकर्षण है, साधनों की भी आकर्षण है, तो साधना खंडित हो जाती है, वफादारी खंडित हो जाती है। और खंडित कभी भी संपन्न पूज्य नहीं गाया जाता है। तो इसलिए बाबा कहते चेक करो कि संकल्प में भी कोई आकर्षण बेवफा तो नहीं बना देती। अगर जरा भी किसी के प्रति विशेष झुकाव है, थोड़ा सा पर्सनल झुकाव है, चाहे गुण के ऊपर, चाहे सेवा के ऊपर, चाहे अच्छे संस्कारों के ऊपर भी अगर एक्स्ट्रा प्रभावित हैं तो वफादार नहीं कहा जाएगा। अगर सिर्फ सबकी विशेषता और बेहद की विशेषता पर आकर्षित हैं वो दूसरी बात है, लेकिन किसी विशेष व्यक्ति या वैभव के ऊपर आकर्षित हैं तो वफादार की लिस्ट में खंडित गाया जाएगा। तो इसलिए बाबा कहते चेक करो कि खंडित मूर्ति तो नहीं है, पूज्य हैं कहाँ एक्स्ट्रा लगाव व झुकाव तो नहीं है? संकल्प मात्र भी झुकाव नहीं। वाचा कर्मणा की तो बात ही छोड़ो, लेकिन संकल्प मात्र भी है तो खंडित के लिस्ट में आ जाएंगे। तो बाबा कहते चेक करना आता है ना? अच्छा, चारों ओर के स्नेह का सबूत देने वाले, हर फरमान को संकल्प, बोल और कर्म में लाने वाले, सदा स्वयं को बाप समान सिंपल और सैंपल बनाने वाले, ब्रह्मा बाप के हर कदम पर कदम रखने वाले, ऐसे शक्तिशाली बाप समान बनने के दृढ़ संकल्पधारी सर्व बच्चों को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। तो रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, नमस्ते, नमस्ते। तो आज का वरदान है साक्षीपन की स्थिति द्वारा हीरो पार्ट बजाने वाले, साक्षीपन की स्थिति द्वारा हीरो पार्ट बजाने वाले सहज पुरुषार्थी भव। तो बाबा कहते साक्षीपन की स्थिति ड्रामा के अंदर हीरो पार्ट बजाने में सहयोगी बनती है। अगर साक्षीपन नहीं तो हीरो पार्ट नहीं बजा सकते। तो साक्षीपन अर्थात देह से न्यारे, आत्मा मालिकपन की स्टेज पर स्थित रहे, देह से भी साक्षी मालिक। तो इस देह से कर्म कराने वाली ऐसी साक्षी स्थिति ही सहज पुरुषार्थ का अनुभव कराती है, क्योंकि इस स्थिति में किसी भी प्रकार का विघ्न व मुश्किलात नहीं आ सकती। ये है मूल अभ्यास, क्योंकि जितना साक्षी स्थिति में रहेंगे उतना किसी भी बात में फंसेंगे नहीं, तो किसी भी तरह का विघ्न या मुश्किल नहीं आ सकती। तो इसी अभ्यास से लास्ट में विजयी बनेंगे। और आज का स्लोगन है, फरिश्ता बनना है तो अपने सर्व रिश्ते एक प्रभु के साथ जोड़ लो। तो फरिश्ते का अर्थ ही क्या है? जिसका किसी से कोई रिश्ता नहीं, सिर्फ एक बाबा के साथ रिश्ता, ना अपनी देह में, ना हाँ देहधारियों में, ना देह के पदार्थों में किसी भी तरह की कोई आकर्षण नहीं, सिर्फ बाबा के साथ ही सर्व संबंध जुड़े हों। सर्व संबंधों का रस सिर्फ एक बाबा से ही अनुभव हो। लेकिन अगर अभी भी कोई ना कोई संबंधों का रस, देह के पदार्थों का रस अपनी तरफ आकर्षित करता है, तो सोचो फरिश्ता फिर हम कैसे बनेंगे। तो इसलिए फरिश्ता बनने के लिए हमें अपने सर्व संबंध एक बाबा से ही जोड़ने हैं और सर्व रिश्तों का अनुभव सिर्फ और सिर्फ एक बाबा से ही करना है। om shanti.